Hello and Welcome Friends, आज की एग वीडियो पाइटन की है और पाइटन में स्वाइर रूट कैलकुलेट करने के लिए छोटा सा प्रोग्राम, सिंपल सा प्रोग्राम हम लिखेंगे चलिए आए देखते हैं यूजर की मदद से कैसे हम ये कैलकुलेट कर सकते हैं variable बना लिए हमाने X, X is equal to यह किस type का है, in type का variable है और यहाँ पर लिखा मैंने input function ताकि हम input करवा सकें कि user को screen पर message क्या दिखाई पड़ेगा तो यहाँ लिखा enter a number तो इसी का square root यह calculate करके देगा जो हम प्रोग्राम लिखने वाले हैं यहाँ पर number एंटर करवा दिया हमने और यहाँ पर आप double added comma या single added comma दोनों का प्रोग कर सकते हैं एंटर प्रेस करके जैसे ही नीचे आएंगे तो फिर अब यहाँ पर हमको वो function लगाना होगा जिसकी मदद से square root calculate होगा तो यहाँ एक और बना लिया हमने sqrt नाम से और is equal to x और यहाँ पर इस तरीके से दो बार आपको into का शाहिन लगाना होगा और इसको multiply कर दीजे 5 से चीक है इतना कर देने से फिर अब एंटर पेस कीजेए फिर एंटर करके नीचे आए और इसको print करवाते है देखते हैं पहले क्या result प्रिंट होता है तो यहाँ पहले लिखता हूँ मैं square root is अब यह जाके store कहा होगा वो देख लीजिए तो यह जाके store होगा आपका sqrt नाम का जो हमने बनाया उसी में तो यहाँ पहले यह store भी करा दिया हमने आप इसको save करते हैं एक बार तो यहाँ से जाकर के इसको save करता हूँ यह चोटा सा program हमने लिखा और यहाँ पर इसको save करता हूँ sw.py py लगाना ज़रूरी है यह मैं पहले भी बदा चुका हूँ यहाँ से जाए और फिर इसको run करवाई तो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है enter a number अगर मैं 2 enter करता हूँ तो 1.412 इस तरह से यह calculate करके दे रहा है बिल्कुल सही है ठीक है यह square root है square नहीं है यह बात ध्यान रखिएगा और यहाँ से इसको जब मैं फिर दुबारा run करता हूँ तो यहाँ पर अगर मैं बात करूं 16 की तो 16 का square root 4 होता है और यहाँ पर calculate करके आ रहा है no problem ठीक है इसी तरह से और भी किसी चीज़ का अगर आपको square root calculate करना हो तो यहाँ पर आसानी के साथ calculate कर सकते है like 98 तो यहाँ पर 98 का square root यहाँ पर calculate करके दे रहा है तो I hope के बात समझ में आ गई होगी कि यह कैसे हो रहा है अगर वीडियो पसंद आए तो शेर कर सकते है thank you for watching this day